कारकम्य उपस्तित, सांसद, विधायक और मेरे पहरे भाई और बैनों, चवरी चवरा की पवित्र भूमी पर देश के लिए बलिदान होने वाले, देश के स्वातंत्र संग्राम को एक नई दिशा देने वाले, वीर शहीदों के चर्णों में मैं प्रणाम करता हूँ, आदर पुर्वक्सर धांजली देता हूँ, इस कारकम में अलग-अलग जीडों में शहीदों और स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के परिजन भी उपस्तित है, अनेक स्वतंत्रता सेनायों के परिवार आज ऑनलाइन भी जुड़े हैं, आप सभी का भी मैं अभिनन्दन करता हूँ, आदर करता हूँ, साथियों सो वर्ष पहले, चौरी चौरा में जो हुआ, वो सिर्फ एक आग जनी की घटना, एक ठाने में आग लगा देनी की घटना शिर्फ नहीं थी, चौरी चौरा का संदेश, बहुत बड़ा था, बहुत व्यापक था, अनेक बज़न से, पहले जब भी, चौरी चौरा की बात हुई, उसे एक मामुली आग जनी के संदर्ब में ही देखा गया, लेकिन आग जनी की इन परिस्तितियों में हुई, क्या वज़े थी, ये भी उतनी ही महत्वपून है, आग ठाने में नहीं लगी थी, आग जन जन के दिलों में पज़वलित हो चुकी थी, चौरी चौरा के इतिहासिक संग्राम को, आज देश के इतिहास में जो स्थान दिया जा रहा है, उससे जो जुड़ा हुआ प्रयास हो रहा है, वो प्रसंशनी है, मैं योगी जी, उनकी पूरी टीम को इस काम के लिए बधाई देता हूँ, आज चौरी चौरा की शताबदी पर एक डाग टिकर भी जारी किया गया है, आज से शुरू हो रहे ये कारकम, पूरे साल आयोजित किये जाएंगे, इस दोरां चौरी चौरा के साथ ही हर गाउं, हर क्षेत्र के वीर बलिजानियों को भी याद किया जाएगा, इस साल जब देश अपनी आजाजी के 75 वे बर्स में प्रवेश कर रहा है, उस समय ऐसे समारों का होना, इसे और भी प्रासंगिक बना देता, साथियों, चौरी चौरां देश के सामान्य मानवी का स्वतहस फुर्त संग्राम था, यह दुर्भा क्या है, कि चौरी चौरा के शहीदों के जितनी चर्चा होनी थी, बहुत अधिक चर्चा नहीं हो पाईगे, इस संग्राम के शहीदों को, क्रांतिकारियों को, इतिहास के पन्नों में भले ही प्रमुक्ता से जगान नदी गई हो, लेकिन आधादि के लिए उनका खून देश की माटी में जरू मिला हुआ है, जो हमें हमेशा प्रेणा देता रहता है, अलग-अलग गाउं, अलग-अलग आयूं, अलग-अलग सामाजिक प्रस्ट भुमी, लेकिन एक साथ मुलकर वो सब माभारती की वीर संतान थे, आज़ादी के अंदोलन में संभावत है, ऐसे कम ही वाईके होंगे, ऐसे कमी घटनाएं होगी, जिसमें किसी एक घटना पर उन्ने स्वतंतरता सेनानियों को फासी के फंदे पे लटका दिया रहा हूँ, अंग्रे जी हुकुमत तो सेंकडो स्वतंतरता सेनानियों को फासी देने पर तुली हुई थी, लेकिन बाबा रागवदास और महामना मालिवेजी के प्रयासों की बज़र से करीब करीब डेड़ सो लोगों को फासी से बचा लिया गया था, इसलिए आज का दिन विशेश रुप से बाबा रागवदास और महामना मदन महन मालिवेजी को भी प्रणाम करने का है, उनका स्मरन करने का है, साथियों, मुझे खुशी है कि इस पूरे अभ्यान से हमारे चात्र, चात्राओं, युवाओं को प्रतियोगी ताके माध्यम से भी जोड़ा जा रहा है, हमारी युवाओं जो अध्यान करेंगे, उसे उने इतिहास के कई अन कहे पहलू पता चलेंगे, भारत सरकार के सिक्षामंत्राले ने भी आजादी के 75 साल पूरे होने पर, युवा लेखकों को स्वतंत्रता सेनानियों पर, किताब लिखने के लिए, गटनवों पर किताब लिखने के लिए, शोद पत्र लिखने के लिए आमंत्रित किया है, चौरी चौरा संग्राम के कितने ही ऐसे बीर सेनानी है, जिनके जीवन को आप देश के सामने ला सकते हैं, चौरी चौरा श्रताब्दी के इन कारकमों को, लोकल कला, संस्कृती और आत्म निर्वरता से जोड़ने का प्रयास किया गया है, ये प्रयास भी हमारे स्वतंत्रता सेनानियों के प्रती हमारी स्रद्धानली होगी, मैं इस आयोजन के लिए मुख्यमंत्री योगी आत्रीते नाज जी को और युपी की सरकार की भी सराना करता है। सात्यों, सामुहिक्ता के जिस शक्ती ने गुलामी की बेडियों को तोड़ा सा, वही शक्ती भारत को दुनिया की बड़ी ताकत भी बनाएगी। सामुहिक्ता की यही शक्ती आत्म निर्भर भारत भ्यान का मुल्भुत आधार है। इस देश को 130 करोड देश वाच्छों के लिए भी आत्म निर्भर बना रहे हैं और पूरे वैश्विक परिवार की बनाई के लिए भी आप कल्पना की करिए। इस कोरोणा काल में जब भारत ने 150 से जादा देशों के नागरिकों की मदद के लिए जरूरी दवाईयां भेजी। आज भारत ने दुनिया के अलग देशों से अपने 50 लाग से अधिक नागरिकों को स्वदेश लाने का काम किया। जब भारत ने अनेकों देशों के हजारे और नागरिकों को सुरक्षित उनके देश भेजा। जब आज भारत खूद करोणा की वैक्षिन बना रहा है। दुनिया के बड़े बड़े देशों से भी तेज गर्ती से टिका करन कर रहा है। जब भारत मानव जीवन की रक्षा को धान में रखते हुए दुनिया भर को वैक्षिन पहुचा रहा है। दे रहा है तो हमारे स्वतंत्रता सेनानियों को जहां भी उनकी आत्मा होगी जरूर गर्व मैसूस होता होगा। साधियों इस अभ्यान को सभल बनाने के लिए अभुत्पूर्व प्रयासों की भी जरूत है। इन भगिरत प्रयासों की एक जलक हमें इस बार के बज़ेट में भी दिखाई देती हैं कोरोना काल में देश के सामने जो चुनवतियां आई उनके समाधान को ये बज़ेट नई तेजी देने वाला है साथियों बज़ेट के पहले कई दिखज ये कह रहे थे कि देश ने इतने बड़े संकर का सामना किया है इसलिए सरकार को टैक्स बढ़ाना ही पड़ेगा देश के आम नागरित पर बोज लालना ही होगा नए नए कर लगाने ही पड़ेंगे लेकिन इस बज़ेट में देश वासियों पर कोई बोज नहीं बढ़ाया गया बलकि देश को तेजी से आगे बढ़ाने के लिए सरकार ने जादा से जादा खर्च करने का फैसला लिया है ये खर्च देश में चावडी सरका बना सरके बनाने के लिए होगा ये खर्च आपके गाउं को शहरों से बाजार से मंडियों से जोडने के लिए होगा इस खर्च में फूल बनेंगे रेल की पट्रियां बिछेंगी नई रेल चलेगी नई बसे भी चलाई जाएगी सिक्षा पढ़ाई लिखाई की ववस्ता अच्छी हो हमारी विवाओं को जादा अच्छे आउसर मिले उसके लिए भी बजेट में अनेक फैसले लिए गए हैं और साथियों इन सब कामों के लिए काम करने वालों की भी तो जरूत पड़ेगी जब सरकार निर्मान पर ज्यादा खर्च करेगी तो देश के लाखों नवजमानों को रोजगार भी मिलेगा आमदनी के नए रास्ते खुलेंगे साथियों दसकों से हमारे देश में बज़ेट का मतलब बस इतना ही हो गया था कि किसके नाम पर क्या गोशना कर दी गई बज़ेट को बोट बैंक के हिसाब किताब का वही खाता बना दिया गया था आप सोचिए आप भी अपने घर में आने वाले खर्चों का लेखा जोखा अपनी वर्तमान और भविश्की जिम्मेदारियों के हिसाब से करते हैं लेकिन पहले की सरकारों ने बज़ेट को ऐसी गोशनाओं का माध्यम बना दिया था जो पूरी ही नहीं कर पाते थे अब देश ने वो सोच बदल दी है एप्रोच बदल दी है साथियों कोरोना काल में भारत ने जिस तरह से इस महामारी से लड़ाई लड़ी है आज उसकी तारीप पूरी दुनिया में हो रही है हमारे टीका करन अभ्यान से भी दुनिया के कई देश सीख रहें अब देश का प्रयास है कि हर गाउं कस्मे में भी इलाज की ऐसी विवस्ता हो कि हर छोटी मोटी बिमारी के लिए शहर के तरफ भागना न पड़े इतना ही नहीं शहरों में भी अस्पतालों में इलाज कराने में तकलीफ न हो इसके लिए भी बड़े फैसले लिए गए हैं अभी तक आपको अगर कोई बड़ा टेस्ट या चेक अप कराना होता है तो आपको अपने गाउं से निकल करके गोरगपुर जाना पड़ता है या फिर कई बार आप लखनों या बनारत तक चले जाते हैं आपको इन दिक्कतों से बचाने के लिए अब सभी जिलों में आदूनिक टेस्टिंग लैब बनाई जाएगी जिले में ही चेक अप की व्यवस्ता होगी और इसलिए देश ने बजेट में स्वास्त के क्षेत्र में भी पहले से काफी जादा खर्च की व्यवस्ता की है साथियों हमारे देश की प्रगति का सबसे बड़ा अधार हमारा किसान भी रहा है चौरी-चौरा के संग्राम में तो किसानों की बहुत बड़ी भूमी का थी किसान आगे बढ़ेंगे आत्मी निर्वर बने इसके लिए पिछले छे सालों में किसानों के लिए लगातार प्रयास किये गए है इसका परणाम देश ने कोरोना काल में देखा भी है महा मारी की चुनोतियों के बीच भी हमारा कृशिक शेत्र मजबूती से आगे बढ़ा और किसानों ने रिकॉर्ड उत्पादन करके दिखाया हमारा किसान अगर और ससक्त होगा तो कृशिक शेत्र में से में ये प्रगती और तेज होगी इसके लिए इस बिज़ेश में कई कदम उठाए गए है मंडियों किसानों के फायदों का बाजार बने इसके लिए एक हजार और मंडियों को इनाम से जोड़ा जाएगा यानि मंडि में जब किसान अपनी फसल बेचने जाएगा तो उसे और आसानी हो जाएगी वो अपनी फसल कहीं पी बेच सकेगा इसके साथ ही ग्रामिन छेत्र के लिए इन्फास्ट्रक्चर फंड को बढ़ा कर 40,000 करोर रुपिय कर दिया गया है इसका भी सीधा लाप किसान को होगा ये सब फैसले हमारे किसान को आत्मनिर फर बनाएंगे कुरुची को लाप का व्यापार बनाएंगे यहाँ यूपी में जो केंदर सरकार ने जो प्रधान मंत्री स्वामित्व योजना की शुरूप बात की है वो भी देश के गावों के विकाफ में अहम भूमिका निभाने वाली है इस योजना के तहट गाव की जमीनों गाव के घरों का कागज गाव के लोगों को दिया जा रहा है जब अपनी जमीन के सही कागज होंगे अपने घर के सही कागज होंगे तो उनका मुल्य तो बड़ेगा ही बेंकों से बहुत आसानी से कर्ज भी मिल जाएगा गाव के लोगों के घर और जमीन पर कोई अपनी बूरी द्रश्टी भी नहीं डाल पाएगा इसका बहुत बड़ा लाब साथियों आज ये प्रयास किस तरह देश की तस्विल बरदल रहे हैं गोरकपूर खुद में इसका बहुत बड़ा उदान है क्रांटी कारियों की ये धर्ती कितने ही बड़ीदानों का गवा ये खेत्र लेकिन पहले यहां क्या तस्विर होती थी यहां कारखाने बंद हो रहे थे सडके खस्ता हाल थी अस्पताल खुद में बिमार हो गए थे लेकिन अब गोरकपूर खातकार खाना फिर्शे शुरू हो रहा है इसमें किसानों को भी लाब होगा और युवाओं को रोजगार भी मिलेगा आज गोरकपूर में एम्स बन रहा है यहां का मेडिकल कॉलेज और अस्पताल हजारों बच्चों का जीवन बचा रहे हैं पिछले कई दसकों से यहां इनसे फेलाइटीस जिसका उलेख अभी योगी जी ने किया बच्चों का जीवन निगल रही थी लेकिन योगी जी के नेत्रूत में गोरकपूर के लोगों ने जो काम किया अब उसकी प्रसंसा दुनिया की बड़ी-बड़ी संस्थाय कर रही है अब तो देवरिया, कुशी नगर, बस्ती, माराज गंज और सिर्थार्थ नगर में भी नए मेडिकल कॉलेज बन रहे है साथियों, पहले पुरवाइंचल की एक और बड़ी समस्या थी आपको याद होगा पहले अगर किसी को पचास किलो मिटर भी जाना होता था तो भी तीन-चार घंटे पहले निकालना पड़ता था लेकिन आज यहाँ फोर लेन और सिक्स लेन सड़के बन रही है इतना ही नहीं गोरगपूर से आठ सहरों के लिए फ्लाइट की भी सुविजा बनाई गई है कुछी नगर में बन रहा इंटरनेशनल एरपोर्ट यहाँ टूरिजम सेक्टर को भी आगे बढ़ाएगा साथियों यह विकास आत्मन निर्भरता के लिए यह बड़लाव आज हर स्वातंतरता सेनानी को देश की स्तरधान्जली है आज जब हम चवरी-चवराश्टाद्धी underst बना रहे हैं तो हमें इस बड़लाव को सामुहिक भागी दारी से आगे बढ़ाने का संकल्प लेना है हमें यह भी संकल्प लेना है कि देश की एकता हमारे लिए सबसे पहले है देश का सम्मान हमारे लिए सबसे बड़ा है इसी भावना के साथ हमें हर एक दैश्वासी को साथ लेकर आगे बढ़ना है मुझी विश्वास हैं जो यात्रा हमने शुरू की है उसे हम एक नए भारत के निर्मान के साथ पुरा करेंगे मैं फिर एक बार शहीदों के इस सतावी के बेला पर पूरे साल भर एक बात न भुलें कि वे देश के लिए शहीद हुए थे वे शहीद हुए उसके कारण आज हम स्वतंत्र हुए वे देश के लिए मर सके अपने आपको मार सके अपने सपनों को आहूत कर सके कम से कम हम मरने की नौबत तो नहीं है लेकिन देश के लिए जीने का संकल्प जरूर ले उन्हें सवभागी मिला देश के लिए मरने का हमें सवभागी मिला देश के लिए जीने का ये पूरा शताब्दी वर्ष चोरी चोरा के सहीदों का स्वणन करते हुए ये हमारे लिए संकल्प का वर्ष बनना चाहिए हमारे लिए सपनों को साकार करने का वर्ष बनना चाहिए हमारे लिए जी जान से लिए जन जन की भगाई के लिए जुड जाने का बनना चाहिए तभी ये शहादत का सो साल हमें नई उचाईयों पर ले जाने का एक अपने आप में आउसर बन जाएगा और उनकी शहादत हमारी प्रेरना का कारन बनेगी इसी एक भाउना के साथ मैं फिर एक बार आप सबका बहुत बहुत नन्यवाद करता हूँ